असलाम अलेकुम आप देखते हैं फूट विला और आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी एक बहुत ही यमी किसम के टीरा मेसु की रेसिपी जिसको आप सिर्फ 10 मिनट में तियार कर सकते हैं इसके लिए सबसे पहले आपको चाहिए एक कप गरम पानी और इसमें आप आलेंगे वन टी स्पून इंस्टेंट कॉफी इसको अच्छी तरह से मिक्स करके आप से एक साइड पर रख देंगे ताकि यह थोड़ा सा ठंडा हो जाए और आपको चाहिए एक कप विपिंग क्रेम और इसमें मैं डाल रही हूँ वन टेबल स्पून भरके शूगर अगर आपको इससे जादा शूगर पसंद है तो आप इससे जादा डाल सकते हैं लेकिन मैं इसमें सिरफ वन टेबल स्पून ही डालूंगी यह देने क्रीम अच्छी तरह से भीट हो चुकी है अब मैं इसमें डाल लही हूँ one cup mascarpone cheese और इसको भी आपने अच्छी तरह से mix कर लेना है यह देखें यह दोनों जो whipping cream और mascarpone cheese था वो अच्छी तरह से mix हो चुक है अब आपको चाहिए 15-20 sponge biscuits आप इनको कह लें या lady finger biscuits अगर आपके पास इस तरह से कोई biscuits नहीं है या easily available नहीं है तो आप जो sponge cake होता है वो भी इसमें डाल सकते हैं इसके लावा मैं इसमें थोड़ा सा food, kiwi और strawberry भी डाल रही हूँ अब आपने सबसे पहले इस तरह से biscuits को coffee में dip करके इसकी एक layer लगा देनी है और इसके उपर आप ये cream डाल देंगे जो हमने पहले से बनाई थी इसकी एक layer लगा देंगे इसके उपर आप थोड़ा सा fruit डाल लेंगे कोई भी fruit जो आपको पसंद हो आप डाल सकते हैं मैं kiwi और strawberry यूज़ कर रही हूँ इसके उपर दुबारा से एक layer आप biscuits की लगाएंगे अब आप दुबारा से एक layer cream की लगाएंगे इसके उपर आपने थोड़ा सा cocoa powder dust कर लेना है और ये जो fruit बच गया था ये भी मसारे का सारा इसके उपर डाल दूँगी fruit डालेने के बाद इसको आपने थोड़ा सा इस तरह से सेट कर लेना है इस तरह सेट कर लेने के बाद अब मैंने इसके उपर दुबारा से थोड़ी सी cream जो बच की थी उससे इसको decorate कर दिया है आप जिस तरह से decorate करना चाहें आप इसको कर सकते हैं इसको serve करने से पहले आप इसको 3-4 खेंटे के लिए fridge में रखें बेस्ट है कि आप इसको overnight fridge में रखें और next day आप इसको खाएं और मज़े उड़ाएं जब भी आपका देल चाहें आप इसको बनाएं recipe अगर अच्छी लगे तो please मेरे चैनल को like, share और subscribe ज़रूर कीजिएगा इंशाला नेक्स वीडियो के साथ, नेक्स recipe के साथ हाजिर होंगे, तर्त के लिए अजाज़त कीजिए, Allah हाफिस